Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed Entrance Exam के जीके के प्रैक्टिस सेट की। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। स्टार्ट करते हैं आज की प्रैक्टिस सेट को। फर्स्ट क्वेश्चन है, राजतंत्र के बारे में निम्न में से किस ग्रंथ में विवेचन उपलब्ध है? धर्मशास्त्र, न्यायशास्त्र, अर्थशास्त्र या फिर नीतिशास्त्र। फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, अर्थशास्त्र। नेक्स्ट है, श्रीलंका के बारे में मध्यस्थता करने के लिए कौन सा देश आगे आया? स्वीडन, नॉर्वे, भारत या ऑस्ट्रिया? तो इसका राइट आंसर है बी, नॉर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किसी राज्य के विधान परिषद को कौन बना सकता है या समाप्त कर सकता है? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो कि है राज्य विधानसभा द्वारा इस आशय का संकल्प पारित किए जाने के बाद संसद। ठीक है, नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत का। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट आते हैं, लोकसभा में कोई भी धन विधेयक निम्न में से किसकी पूर्ण पूर्वानुमति के लिए के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति की। नेक्स्ट है, ब्रिटिश सरकार ने भारत पर सीधे शासन करना कब आरंभ किया? प्लासी के युद्ध के बाद, पानीपत के युद्ध के बाद, मैसूर की लड़ाई के बाद या फिर सिपाहियों के गदर के बाद? तो गदर फ्रेंड यहाँ पे गद्दार होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका right answer option number A, Plassey के युद्ध के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष यानी कि सेकुलर शब्द निम्न में किसमें जोड़ा गया? इक्यावनवां संशोधन, बयालीसवां, तैंतालीसवां, चौवालीसवां। ये मैं आपको बहुत बार करवा चुकी हूँ फ्रेंड्स, और इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, बयालीसवां संशोधन। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार या फिर संपत्ति का अधिकार। तो इसका right answer option number D, संपत्ति का अधिकार। नेक्स्ट है, ऑटोमोबाइल वाहनों द्वारा निष्कासित मुख्य नुकसानदेह गैस जिससे वायु प्रदूषण होता है निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसका right answer option number A, carbon monoxide. Next question है, पंचवर्षीय योजना के मसौदे का अनुमोदन अंतिम रूप से कौन करता है? तो इसका right answer option number C, राष्ट्रीय विकास परिषद। नेक्स्ट है, केंद्रीय करों में राज्यों का हिस्सा निश्चित करने वाला प्राधिकरण कौन सा है? तो इसका right answer option number A, वित्त आयोग। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, मजदूरों की वास्तविक आय का मापदंड क्या होता है? एक नियत समय पर उसकी उत्पादकता में परिवर्तन या फिर मूल आधार पर कटौती के बाद उसकी आय या फिर उसकी दैनिक आय या फिर उसकी आय की क्रय शक्ति। तो इसका right answer option number A, एक नियत समय में उसकी उत्पादकता में परिवर्तन। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बनने वाला सबसे बाद का देश कौन सा है? स्विट्जरलैंड, हांगकांग, ताइवान या फिर पूर्वी तिमोर। तो इसका right answer option number D, पूर्वी तिमोर। नेक्स्ट आते हैं, अब क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, केकड़े यानी क्रैब के कितने पैर होते हैं? तो ये आप सबको पता होगा, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, आठ। नेक्स्ट है, संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी की मूल संस्था लोक सेवा आयोग कब स्थापित की गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, एक अक्टूबर 1926 को। नेक्स्ट है, भारत में राज्य सरकार की आय का मुख्य स्रोत कौन सा है? बिक्री कर, उत्पाद शुल्क, आयकर या फिर संपत्ति कर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, उत्पाद शुल्क। नेक्स्ट है, स्वामी नारायण मंदिर यानी कि अक्षरधाम कहाँ स्थित है? द्वारका गुजरात, पुरी उड़ीसा, मथुरा उत्तर प्रदेश या फिर Gandhinagar Gujarat. Again very simple question है ये, बहुत इजी है, आप कर लेंगे। इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करें स्वामी नारायण मंदिर अक्षरधाम की, तो ये है गांधीनगर गुजरात में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी केवल स्त्रियों में पाई जाती है? थायराइड, पिट्यूटरी, अंडाशय या फिर एडिनाइड। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, अंडाशय। नेक्स्ट है, गामा किरण से क्या हो सकता है? जीन म्यूटेशन, छींकना, जलन या फिर ज्वर। तो इससे हो सकता है हमारा gene mutation, option A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा काम गुर्दा नहीं करता है? तो फ्रेंड्स ये प्रतिरक्षी तत्वों का उत्पादन नहीं करता है, इसलिए ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पौधे में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? तो ये होता है हमारा जाइलम के द्वारा, तो ऑप्शन डी यहाँ, यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में उच्च स्तरीय थोरियम वाले मोनेजाइट का सबसे बड़ा भंडार है? तो सबसे बड़ा भंडार है केरल में, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत में घोरखुर यानी वाइल्ड आस कहाँ पाया जाता है? सुंदरवन, असम के जंगल, कच्छ का रन या फिर कावेरी का डेल्टा। तो इसका right answer option number C, Kutch का रन। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे क्वेश्चन है, अमेरिका के किस पूर्व राष्ट्रपति को शांति का नोबेल पुरस्कार 2002 में मिला? तो ये पुरस्कार दिया गया था जिमी कार्टर को, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1983 में ग्रूडेशियल विश्व कप प्रतियोगिता जीतने के लिए जिस वेस्टइंडीज की टीम को भारत टीम ने हराया था उसका कप्तान कौन था? तो उसका कप्तान थे क्लाइव लॉयड। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, लाइफ ऑफ पाई पुस्तक का लेखक कौन थे? Yann Martel, Rohinton Mistry, Ken Follett या फिर एम जे अकबर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है यान मार्टेल। नेक्स्ट आते हैं, ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार वर्ष के कितने महीनों के नाम रोम के सम्राटों के नाम पर रखे गए हैं? तो इसका right answer option number B A. Next है, भारत के किस राज्य ने सबसे ज्यादा उप प्रधानमंत्री दिए हैं? तो इसका राइट आंसर है डी जो कि है गुजरात। नेक्स्ट आते हैं, औसत राजस्व का क्या अर्थ होता है? तो औसत राजस्व का अर्थ होता है बेची गई सीमांत इकाई से प्राप्त राजस्व। तो इसका ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सन 78 से प्रारंभ होने वाले शक संवत का संस्थापक कौन था? तो उसके संस्थापक थे कनिष्क। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? तो इसका सूत्रपात किया गया था महायान संप्रदाय के द्वारा। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, अजमेर में किस सूफी फकीर की दरगाह है? तो इसकी बात करें तो ये दरगाह है मोइनुद्दीन चिश्ती की। तो इसमें इसका ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? मोहम्मद हुसैन, उस्ताद ईसा, शाह अब्बास या फिर इस्माइल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी उस्ताद ईसा। नेक्स्ट आते हैं, सिंधु घाटी की खुदाई में मिले अवशेषों में तत्कालीन व्यापारिक और आर्थिक विकास के द्योतक निम्न में से कौन से हैं? मिट्टी के बर्तन, मुद्राएं, नॉर्वे या फिर मकान। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है यहाँ पे वो है ऑप्शन नंबर बी मुद्राएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उद्यान में विकास की ऊंची दर प्राप्त करने के लिए अर्थव्यवस्था में क्या सुधार करना होगा? तो इस अर्थव्यवस्था में सुधार करने के लिए जो निवेश की दर है उसको बढ़ाना होगा और जो पूंजी उत्पादन का अनुपात है उसको कम करना होगा। इसके according option D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, आयकर से प्राप्त राशि किसको जाती है? तो फ्रेंड्स ये राशि जाती है केंद्र सरकार को। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, यूकेलिप्टस के वृक्ष अधिक संख्या में पाए जाते हैं मीजो पहाड़ियों में, नागा पहाड़ियों में, मणिपुर की पहाड़ियों में या फिर नीलगिरी की पहाड़ियों में। तो ये पाए जाते हैं मीजो पहाड़ियों में। ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम सौर शहर कौन सा है? तो इसकी राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए आनंदपुर साहिब।
नेक्स्ट है, फरक्का बांध का निर्माण किस लिए किया गया था? तो इसका निर्माण किया गया था कोलकाता बंदरगाह की सुरक्षा के लिए, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थित है? पेराम्बूर, चितरंजन, मुंबई या फिर कोलकाता? तो राइट आंसर है ए पेराम्बूर। नेक्स्ट आते हैं, निम्न राज्यों में से किस राज्य में सबसे ज्यादा चाय के बागान हैं? Assam, Bihar, Meghalaya, Arunachal. Again very easy question है, Assam, option A right answer है। नेक्स्ट है, सीसे के संचयन वाले सेल में किस अम्ल का प्रयोग होता है? Phosphoric acid, hydrochloric acid, nitric acid या फिर सल्फ्यूरिक एसिड। तो इसका राइट आंसर है सी नाइट्रिक एसिड। नेक्स्ट आते हैं, ठोस व्यवस्था में विद्युत धारा प्रभावित करने वाला पदार्थ कौन सा होता है? हीरा, ग्रेफाइट, आयोडीन या फिर सोडियम क्लोराइड। इसका राइट आंसर है बी ग्रेफाइट। नेक्स्ट आते हैं, किस गैस को द्रव में बदलने के लिए सबसे सरल विधि कौन सी स्थिति में होती है? तो फ्रेंड्स इसके राइट आंसर के लिए बात करें तो ये सबसे, जब हम इसको बदलने की सबसे सरल विधि की बात करें तो वो होती है उच्च तापमान और कम ताप, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल खेल पहली बार कब आयोजित किए गए थे? तो ये आयोजित किए थे 1930 में, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की? अशोक, चंद्रगुप्त, बिंदुसार या फिर कुणाल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी चंद्रगुप्त। नेक्स्ट है, किसने पहला स्वचालित वाहन ऑटोमोबाइल बनाया था? Gottlieb Daimler, Henry Ford, Rudolf Diesel या फिर कार्ल बेंज। तो इसका राइट आंसर है option C Rudolf Diesel. Next है, किसी नक्शे पर एक निश्चित समय पर समान ताप वाले बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा कहलाती है। तो ये रेखा कहलाती है आइसोथर्म। नेक्स्ट है, दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया था? तो ये दिल्ली का जो पुराना किला था वो बनवाया गया था शेरशाह के द्वारा, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। Next and the last question है आज की वीडियो का, राष्ट्रीय आय से क्या तात्पर्य है? तो राष्ट्रीय आय की बात करें तो ये, ये हमें बताती है कि एक किसी एक देश की एक वर्ष की अवधि में उत्पादित जो भी पूंजीगत पदार्थों की जो आर्थिक मूल्य होता है उससे संबंधित होती है ये राष्ट्रीय आय। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का प्रैक्टिस सेट। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही गए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं आपसे और भी अच्छी वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।